हाँ तो और मेरे भाई लोग क्या हाल चाल है यार, उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। तो एक और New State की वीडियो के साथ में आ चुके हैं वापस। अब भाई बात करते हैं इस वाली वीडियो की। तो यार देखो, वैसे तो मेरे को बहुत ही ज़्यादा टाइम हो गया है GAMEPLAY वीडियो डाले हुए, बट अभी इस वाले वीडियो को आप लोग इंजॉय कर सकते हो। और अभी <laughs> यहाँ पर भाई ये भी मैं नहीं बोलूँगा कि अब से रेगुलर आपको वीडियो देखने को मिलेंगी, because ऐसी कुछ सिचुएशंस हो जाती हैं जिनकी वजह से मैं प्रॉपर वीडियोस नहीं बना पा रहा हूँ। तो देखते हैं भाई वो कब तक मैनेज होंगी। बाकी आप लोग इस वाले GAMEPLAY को एंजॉय करो। और इस वाले GAMEPLAY की अगर बात करें तो यहाँ पर एक ऐसा सीन होने वाला है जिसको देखने के बाद भाई आप लोग भी बोलोगे कि यार इस तरह की किस्मत बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। मेरी नहीं, वो दूसरे बंदे की है। अब एक्चुअल में इस वाले GAMEPLAY के अंदर क्या होता है वो तो आपको आगे देखने को पता चलेगा, बट उससे पहले मैं आप लोगों से एक बात बोलना चाहता हूँ, और वो बात यह है कि इस वाले वीडियो को एंड तक देखना, because जो सीन हुए हैं वो लिटरली काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है। तो बिना किसी देरी के सबसे पहले बात करते हैं अपने मेन पॉइंट की। तो यहाँ पर देखो, एक मैं गुमनाम जगह पर उतर गया था। अब इस वाली जगह का भाई क्या नाम है, अगर आपको पता है तो एक बार आप लोग कमेंट में ज़रूर से बता देना। बाकी यहाँ से मैं अपनी बेसिक लूट कंप्लीट करता हूँ, और बेसिक लूट कंप्लीट करने के बाद हम लोग बढ़ते हैं आगे की तरफ और डायरेक्ट पहुँचते हैं एवान पोस्ट में। और एवान पोस्ट में देखो क्या सीन होता है। अब यार इस जगह पर आते ही मेरा स्वागत ये वाला बंदा करता है, बट इस वाले बंदे का जो नाम है आप लोग याद रखना, क्योंकि इस वाले भाई को मैं काफ़ी बार मारने वाला हूँ इस वाले मैच के अंदर। बट यहाँ पर अभी इसके कुछ टीममेट्स और थे जिनको किल करना था, तो भाई सबसे पहले उनको किल करते हैं। बट उतने में ये वाला जो बंदा था ये ऑटो रीडिप्लाई का फ़ायदा उठाकर यहाँ पर दोबारा से लैंड होने की ट्राई करता है और सक्सेसफुली लैंड भी हो जाता है। बट उसके बाद देखो भाई के साथ क्या ही सीन होगा। अब देखते देखते यार यहाँ पर इस वाले भाई के टीम अब देखते देखते यहाँ पर इस वाले बंदे के टीममेट को तो मैं काफ़ी इजीली नॉक दे देता हूँ। उसके बाद आता हूँ इसकी और उसके बाद हम लोग यहाँ और उसके बाद आता हूँ यहाँ पर इसकी पेटी बनाने, बट ये वाला बंदा उतने में नीचे की तरफ चला जाता है। तो एट लास्ट उसकी पेटी तो हम लोग बना देंगे, बट अभी बारी थी सामने वाले बंदे की। तो देखो भाई सामने वाले बंदे को कैसे मारेंगे।
तो यहाँ पर फाइनली इस वाले भाई को हम लोगों ने दोबारा भी किल कर दिया था, बट उसके बावजूद यहाँ पर एक बार मेरे को पैरासूट और देखने को मिलता है। बट कुछ टाइम के लिए मैंने इस वाले पैरासूट को इग्नोर कर दिया था, क्योंकि मेरा जो ध्यान था वो दूसरी जगह पर शिफ्ट हो गया था और वो जो ध्यान था वो इस वाले बंदे के ऊपर शिफ्ट हुआ था, जो कि पहले मेरे को एक रियल बंदा लगता है, बट रियल बंदा यहाँ एवान पोस्ट की दूसरी तरफ था। तो अभी बारी थी यार इस दूसरे वाले बंदे को मारने की, तो भाई देखो इसको कैसे मारते हैं। और अगर बात करें इस वाले बंदे की तो भाई ये लिटरली मतलब एकदम हार्डकोर कैंपर था और हम लोग एक तरह से ये भी बोल सकते हैं कि ये न्यू स्टेट के अंदर एकदम नया प्लेयर था। तो यहाँ पर ये वाला बंदा शायद खेलना सीख रहा होगा, तो इसको तो काफ़ी आराम से किल कर देते हैं। लेकिन यहाँ पर आप लोगों को याद होगा कि अभी एक पैरासूट वाला बंदा भी आया था, जिसके पैरासूट को मैंने इग्नोर कर दिया था और वो वाला बंदा एवान पोस्ट के पीछे जाकर दोबारा से ग्रीन फ्लेयर चला देता है और अपने बंदे को कर देता है रीडिप्लॉय। तो चलो यार इन वाले बंदों को भी किल करते हैं। और यहाँ पर ये वाला जो बंदा था जिसका मैंने आपसे शुरुआत में नाम याद रखने को बोला था, उस वाले बंदे को थर्ड टाइम सक्सेसफुली मैं किल कर देता हूँ। और पता नहीं क्यों इस वाले मैच के अंदर ये वाला बंदा भाई हमेशा मेरे ही हाथों में, हमेशा ये वाला बंदा भाई मेरे ही हाथों मर रहा था इस वाले मैच के अंदर। अब इसके पीछे कुछ भी हो सकता है, लेकिन इतने में इसका टीममेट मेरे पे रस करता है, जिसको मेरी लोकेशन का बिल्कुल भी आइडिया नहीं था। तो देखो भाई को कैसे मारते हैं। अब मतलब यार इस वाले बंदे को बिल्कुल भी आइडिया यहाँ पर नहीं था कि मैं उस जगह पर, कि मैं वहाँ पर चुपचाप होल्ड कर रहा हूँ। तो भाई को काफ़ी आराम से किल कर देते हैं। तो इसके बाद यार देखो यहाँ पर मेरे को कोई भी होप नहीं थी कि ये वाले बंदे दोबारा से रीडिप्लॉय होकर आ जाएंगे और ऐसी सिचुएशन पे आएंगे जहाँ पर मेरे पास जीरो एमओ होगी, बट उसके बावजूद इन लोगों को मैं देखना भी कैसे किल करूंगा। लेकिन उससे पहले यहाँ पर मेरे साथ काफ़ी ज़्यादा गलत सीन होता है। अब वो गलत सीन ये था कि यहाँ से जस्ट मैं अपनी गाड़ी उठाकर जा रहा था, उतने में मेरे पीछे तीन बंदे लग जाते हैं। अब इन तीन बंदों को मारने के लिए मैंने प्लान तो कर लिया था, बट उसके लिए मेरे पास एक अच्छी लोकेशन होना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी। तो यहाँ से मैं अपनी गाड़ी भगाता हूँ और डायरेक्टली पहुँचता हूँ गटका के पास वाले घरों पे। और यहाँ पर भाई ये वाला सीन आप लोग देखना और फिर बताना कि इस जगह पर क्लच पॉसिबल था या नहीं था।
अब यार इस जगह पर मैंने काफ़ी अच्छे से ट्राई किया था कि इन लोगों को किल कर दूं, बट यार वो पॉसिबल नहीं हो पाता है। लेकिन उसके बाद यहाँ पर मैं देखो तुरंत लैंड होता हूँ, हालांकि लैंडिंग मेरी थोड़ी सी गड़बड़ हो जाती है, बट इस जगह पर मेरे को ये होप था कि यहाँ पर एटलीस्ट ये लोग मेरी गन वगैरह तो छोड़कर गए होंगे। अब हालांकि यहाँ पर मेरी लैंडिंग थोड़ी सी ख़राब हो जाती है, बट मेरे को इतना होप था कि यहाँ पर मेरे को लूट अपनी ही क्रेट से मिल जाएगी। लेकिन यार देखो लूट तो मिल जाती है, अब लूट के नाम पे दोनों गनें तो मिल गई थी। अब देखो केवल गन से तो कुछ होने वाला था नहीं, बिकॉज यहाँ पर मेरे पास बिल्कुल भी एमओ वगैरह नहीं थी। और मैं जैसे ही एमओ वगैरह चेक करता हूँ उतने में मेरे को आती है एक गाड़ी की साउंड, जिसके बाद मेरे मन में एक डाउट आया था कि ये गाड़ी वाले बंदे भाई वही तो नहीं है, या फिर हो सकता है कि ये वाले बंदे हैकर भी हों, बिकॉज इस तरह से भाई डायरेक्ट मेरे पे आ जाना थोड़ा सा सस्पिशियस था। बट इस जगह पर भाई कुछ और ही होना था, तो वो आप लोग खुद ही देख लो। अब यार यहाँ पर इस वाले बंदे को इस वाले मैच के अंदर मैंने फोर्थ टाइम मारा था, तो इसके बाद तो मतलब भाई भी बोल रहा होगा कि यार आज गलत ही टाइम पे मैच लगा दिया। बाकी इसके बाद यहाँ पर ज़्यादा कुछ तो होता नहीं। फाइनली इस जगह से भी मैं आगे की तरफ चला जाता हूँ। लेकिन जो चीज़ यहाँ से निकलने के बाद होती है वो तो मतलब एकदम ही नेक्स्ट लेवल है। अब वो क्या थी वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। तो इस जगह पर देखो मैं आकर रुक जाता हूँ बिकॉज कुछ बंदे सामने की तरफ थे। अब ये जो बंदे सामने की तरफ थे ये मेरे को नहीं पता था कि भाई मेरे पे डायरेक्ट रश कर देंगे, और रश कुछ इस तरह से करेंगे कि डायरेक्ट अपनी पेटी बन जाएगी। लाइक यहाँ पर ये सबसे पहले अपना पहला बंदा आता है जिसको कि मैं काफ़ी आराम से नॉक कर देता हूँ, बट जैसे ही भाई पलट के मैं दोबारा देखता हूँ मतलब अपनी पेटी यहाँ पर बन जाती है। जिसके बाद मतलब थोड़ा सा बुरा लगता है बिकॉज जो अपना लास्ट वाला टीममेट था वो थोड़ा नया प्लेयर था न्यू स्टेट मोबाइल के अंदर, तो इस वाले गेम प्ले के अंदर भाई चिकन डिनर तो नहीं हो पाएगा। बाकी अगर वीडियो का कोई भी पार्ट आपको अच्छा लगा हो या फिर और भी कोई चीज़ अच्छी लगी हो तो ज़रूर से एक लाइक कर देना, कमेंट कर देना और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर SHARE कर दो। मिलते हैं इसी के साथ कल किसी न्यू वीडियो में। Till then bye bye, tata.